हाय गाइस, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। तो देखिए बरसात का मौसम चल रहा है और आसमान इतना अच्छा लगता है ना बरसात में। कभी बारिश हो रही है, कभी धूप निकल रहा है और इस टाइम पे आसमान देखने में भी अच्छा लगता है। कितना अच्छा लग रहा है ना, मतलब नज़ारा ही बहुत ही सुंदर है ना। तो देखिए गाइस, आसमान की तरफ देख के ना बहुत अच्छा लगता है। और आज देखिए गाइस, मैं बना रही हूँ long beans और coconut है ना, नारियल के साथ फ्राई। तो वही long beans आलू और नारियल फ्राई आज मैं बनाऊंगी। ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार है। तो हफ्ते में एक दिन तो मतलब नॉनवेज नहीं होता, सिर्फ वेज खाते हैं। तो देखिए मम्मी मार्केट गई थी और long beans लाई है और फिर ये आलू के साथ थोड़ा सा काट लिया है और नारियल भी ले लिया है। तो इसको आज फ्राई करेंगे। तो देखिए कढ़ाई चढ़ा दिया है। तो जैसे जिस दिन वेज खाते ना, तो उस दिन मतलब नॉन वेज जिस दिन नहीं बनता तो उस दिन ना बहुत जैसे अच्छा नहीं लगता। तो उस दिन ऐसा टाइप का सब्जी बना लेते हैं ना, तो बहुत बहुत खाने में अच्छा लगता है। तो देखिए गाइस, कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया है और जो काला जीरा होता है ना, हम बंगाली लोग तो काला जीरा ही कहते हैं, हिंदी में पता नहीं आप लोग क्या कहते होंगे। तो वही काला जीरा डाल दिया है और ये long beans आलू को छोटा छोटा पीसेस कर लिया है और वो भी डाल दिया है। तो अच्छी तरीके से मैं फ्राई कर लूँगी और फिर फ्राई करने के बाद ना ये जो सब्ज़ी बनता है बहुत ही टेस्टी बनता है। इसको चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, बहुत मज़ेदार बनता है। तो इसमें थोड़ा सा हरी मिर्च काट के डाल दिया तो ये थोड़ा सा तीखा तीखा बनता है, थोड़ा सा बहुत अच्छा लगता है ये खाने में। तो देखिए गाइस, ये जो है ना, इसमें थोड़ा सा भी पानी नहीं डालेंगे और इसमें सिर्फ मसाले में जाएगा हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और नमक और कुछ नहीं। जैसे ये फ्राई हो रहा है ना, इसमें कोई भी मसाला ऐड नहीं करेंगे। तो सिर्फ लाल मिर्च, हल्दी पाउडर और नमक से ये बहुत टेस्टी बनेगा। सो गाइस देखिए ये मसाला मैंने डाल दिया है और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी मैं सब्ज़ी के साथ। तो इसमें ना थोड़ा सा भी पानी नहीं डालेंगे क्योंकि पानी डालने से ना ये थोड़ा सा अच्छा नहीं बनेगा। तो ये फ्राई हो रहा है ना, तो इसको मतलब गैस का फ्लेम लो करके ये सब्ज़ी पकाना पड़ता है। और ये सब्ज़ी बहुत बहुत स्वादिष्ट बनता है। जैसे चावल के साथ तो बहुत अच्छा लगता है। मतलब मछली वछली की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक दिन हम लोग वेज खाते हैं तो इस दिन जैसे बहुत बहुत अच्छा बनता है वेज खाना। तो देखिए ये देखिए मैंने डाल दिया है नारियल और नारियल के साथ भी अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम लो रख रखे ना, कंटिन्यू इसको चम्मच से इसको पकाएंगे। तो फ्राई कर, फ्राई भी मतलब इसमें ज़्यादा तेल भी नहीं लगता, क्योंकि ये ना एकदम लो फ्लेम में ये बनता है और धीरे धीरे चम्मच चलाना पड़ता है। जैसे दो दो तीन मिनट के बाद चम्मच से उल्टा उल्टा पलटा करना पड़ता है, क्योंकि नीचे का अगर पक जाए ऊपर कर देना पड़ता है। तो गाइस आप लोग भी ऐसे बना लीजिए, बहुत ही टेस्टी बनता है, रोटी के साथ भी खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो गाइस अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए और बहुत सारा प्यार दीजिए। तो बंगाली हम लोग हैं, क्योंकि नॉनवेज तो ज़्यादा खाते हैं और एक दिन जब वेज बनता है तो मतलब मूड ख़राब हो जाता है। तो इस दिन मूड को सही करने के लिए ये सब्ज़ी बहुत ही लाजवाब है। तो देखिए गाइस ये धीरे धीरे चम्मच चला रहे हैं और ये सब्ज़ी ऐसा बन मतलब देखिए पक चुका है, long beans भी पक चुकी है, आलू भी पक चुका है। अभी ये उतार लिया है और एक प्लेट में मैंने निकाल लिया है और चावल के साथ हम लोग खाएंगे, क्योंकि हम लोग बंगाली है, हम लोग रोटी से ज़्यादा चावल पसंद करते हैं। तो गाइस ये मैंने प्लेट में डाल लिया है और इतना देखने में अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है। तो गाइस आज का वीडियो इतना ही, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। Bye bye guys.